चलिए स्टुडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं टाइपस ऑफ प्रेसिपिटेशन ठीक है हमने उस टाइम देखा था किस-किस कारणों से प्रेसिपिटेशन हो रहा है तो पहला है हमारा ओरोग्राफिक प्रेसिपिटेशन ठीक है इसमें क्या होता है मानलो क्या है ये कोई बहुत बड़ा माउंटेन है ठीक है बहुत बड़ा माउंटेन है अब हिमाला हिमालो ठीक है यहां पर क्या है अपने ये क्लाउट्स के लिए है क्या बन जाएगा एक बैरियर मतलब यहक्लाउट्स इससे आगे जा पाएंगे क्या नहीं जा पाएंगे है इससे आगे जाने के लिए उनको क्या करना पड़ेगा उनको थोड़ा सा उपर उठना पड़ेगा है ना और हमको पता है कि अगर हम हम अर्थ के उपर कौन सी लेयर होती है ट्रोपोस्फियर अगर हम ट्रोपोस्फियर में जैसे जैसे उपर जाएंगे वैसे वैसे जाएंगे क्योंकि इनको आगे बढ़ना है, wind इस side की है, इनको आगे बढ़ना है, तो इनको क्या करना पड़ेगा, उपर उठना होगा, और जैसे ये उपर उठेंगे, ये क्या हो जाएंगे, थंडे हो जाएंगे, क्योंकि उपर क्या है, temperature कम है, तो जैसे ये थंडे होगे, के मतलब इनका क्या हो जाएगा condensation और जैसे ही condensation होगा यहाँ पर क्या हो जाएगा precipitation clear है इसलिए हम इस side को बोलते हैं windward side क्या बोलते हैं windward side ठीक है और इसको बोलते हैं इस side को लीवर्ट side ठीक है तो बताओ बारिश ज्यादा कहां पे होगी किस side ज्यादा बारिश होगी windward side या लीवर्ट side ओविएसली clouds यहाँ पे ज्यादा है ठीक है इस side तो बहुत काम आप आप आएंगे clouds तो heavy rain कहां पे होगी यहाँ पे होगी heavy rain यहाँ पे कैसी होगी heavy rain और यहाँ पे कैसी होगी light rain clear है windward, leeward side तो इसी के कारण हमारे यहाँ UP में बारिश होती है क्योंकि हमारे यहाँ बड़ा mountain क्या हिमाले है clouds वहाँ जाके रूप जाते हैं और पूरा UP MP में बारिश हो जाती है clear है orographic precipitation, अब हम देखेंगे next type of precipitation जिसको हम बोलते हैं cyclonic precipitation cyclone सब जानते हैं, इंडिया में भी बहुत आता है अगर इंडिया में आता है तो हम इसको क्या बोलते हैं cyclone ठीक है, अगर अमेरिका में आता है तो हम इसको क्या बोलते हैं अमेरिका में इसको क्या बोला जाता है अमेरिका में बोला जाता है इसको हैरीकेन और अगर साउथ एस्ट एस्ट एशिया में आता है तो हम इसको बोलते हैं ताइफून तीनों हैं एक ही चीज इसमें क्या होता है नोट साब लिख लेंगे ठीक है a cyclone is a large low pressure zone cyclone कैसा होता है कुछ इस type के होता है cyclone ठीक है तो यह क्या create करता है center पे एक low pressure zone create करता है मतलब सब को खीचता है अपनी तरफ ठीक है अब उससे क्या होता है region with circular wind motion like this तो क्या होता है in low pressure area air will flow horizontally from the surrounding area अब क्या होगा low pressure create हो गया तो यह क्या करता है सारे side की हवा को अपने तरफ खीचने लगता है कुछ इस तरीके से सारे side की हवा को अपने तरफ खीच रहा है एक low pressure zone create करके जिससे क्या हो रहा है जो यहां के clouds है हवा आएगी ग्लाउड भी तो आएगा cloud कैसा है हलका है ना हवा के साथ वह भी क्या हो रहा है cloud भी क्या हो रहा है उपर जा रहा है और सारे area का cloud उपर जा रहा है तो इससे क्या होगा उपर जाने से हमने बताया था troposphere में उपर जाते हैं तो temperature temperature कम होता है मतलब थंड़ा होती है चीजे तो वैसे सारे क्लाउड जब मिलके ऊपर जाएंगे तो क्या हो का बहुत बड़ी एक बारिश होगी है ना तो जैसे हम देखते हैं कि Bay of Bengal में अगर कोई तूफान आता है तो बारिश कहां तक आती इच तिझदेगाभ, M.P., Bihar, सब जगा होती है बारिश किस कारण होती है सिर्फ इस साइक्लॉन के कारण अभी मुंबाई में आया था मुंबाई गुजरात तरफ तो बारिश कितनी होता ही किस के कारण हुआ था साइक्लॉन के कारण अब हम देख लेते हैं type of cyclone टाइप आफ साइक्लोन सबसे ज्यादा डेंजरस साइक्लोन कौन सा होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन जो हमारे बीच वाले रीजन में आता है 23 डिगरी 30 मिनिट से लेके इधर भी 23 30 मिनिट तक तो इस एरिया में में कौन-कौन से देश आ गया इंडिया आ गया साउथ इसे एशिया आ गया यहीं पर आता है बहुत ज्यादा साइक्लोन क्लियर है तो इसको हम बोलते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन के पास बहुत एनरजी होती है ना उसको कहाँ से मिलती है उसको मिलती है लेटेंट हीट उफ कंडनसेशन ऑफ ओशिन वाटर वैपर ओशिन मे जब पानी में होता है तो बहुत तेज होता है लेकिन जैसे वो प्रिथवी में आता है तो उसकी एनर्जी का जो सोर्स होता है वो क्या हो जाता है खतम हो जाता है तो प्रिथवी में इसने साइक्लोन नहीं आ पाता है या अर्थ में नहीं चल पाता है जब तक पानी में है थोड़ा एक starve छो प्रॉपिकल्प्ल सोन से खोरा संवाहर किसा इसपर गशोज जाएँ ग़ा यहाँ क्या आप के करेगा वहाँ तो रस्ता कहीं भी जाएगा तो उस सब्सक्राइब्र-णल्प फूटअब सब्सक्राइब लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें जो precipitation का, इसमें जो हमारा precipitation का magnitude होगा, magnitude होगा, वो tropical cyclone से कम होगा की ज्यादा, obviously ये क्या होगा, कम होगा, है न, wind का direction, wind की speed, velocity सब क्या होगी, कम होगी, क्योंकि ये क्या हो रहा है, region से थोड़ा सा अलग जा रहा है न, tropical cyclone से थोड़ा सा अलग जा रहा है, इसमें जो भी magnitude होगा, वो tropical cyclone से कैसा होगा, कम होगा, चाहे wind का हो या फिर precipitation का हो, ठीक है, next हम देखते हैं, next type का होता है, anti-cyclone, anti-cyclone मतलब क्या पता चल रहा है, आपको cyclone से just ultra, cyclone में क्या होता था, हमने वहाँ देखा था, cyclone में हमने क्या देखा था, एक low pressure zone create हो रहा था, है न, तो यहाँ पे जो anti-cyclone है, उसमें क्या होगा, एक high pressure region बनेगा, क्या बनेगा, एक high pressure region बनेगा, ठीक है, weather कैसा होगा, cyclone में कैसा होता है weather, बहुत ही खतरनाक, बहुत तेज बारिश होती है, बहुत तेज हवा चलती है, anti-cyclone में कैसा होगा weather, काम होगा, हवा कैसी चलेगी, दीरे-दीरे, clear है, cyclone और anti-cyclone का, अब हम एक topic देख लेते हैं, इसी में, कि wind का direction, क्या होता है cyclone में, और anti-cyclone में, ठीक है, ये कभी-कभी आपको two marks में भी पूछे लेता है, university exam में, और आपको competitive में भी काम आ सकता है, ठीक है, तो cyclone, cyclone जब मैं बोल रहा हूँ, मतलब वो दोनो cyclone की बात कर रहा हूँ है, tropical cyclone भी और extra-tropical cyclone भी, ठीक है, इसमें wind का direction कैसा होगा, जब north sphere में देखेंगे, north hemisphere में, ठीक है, earth 2 hemisphere में बटा हुआ है, north और south, और बीच में क्या जाती है, equator line, ठीक है, तो north hemisphere में, जो wind का direction होगा, वो कैसा होगा, anti-clockwise, ठीक है, इसको याद कैसे रखेंगे, cyclone, है ना, लग रहा है, cyclic, लेकिन उल्टा होगा, anti-clockwise, सिर्फ एक का याद रखेंगे, दूसरे का automatic clockwise है, ठीक है, just opposite, south hemisphere में कैसा होगा, wind का direction, clockwise, ठीक है, तो इसका नाम भले, c से चालू हो रहा है, लेकिन ये north hemisphere में clockwise नहीं होता है, ये क्या होता है, उल्टा, anti-clockwise, आपको बस यह याद रखना है, cyclone, anti-clockwise, लेकिन anti-cyclone, clockwise, clear है, दोनों just उल्टे है, anti-cyclone, नाम है anti, लेकिन north hemisphere में कैसा रहेगा, clockwise, और south hemisphere में कैसा रहेगा, anti-clockwise, clear है, चलिए, अब हम next, precipitation में आते हैं, convective precipitation, चलिए, तो cyclonic precipitation, हमने अभी तक दो देखे, orographic और cyclonic, ठीक है, अब हम third देख रहे है, convective precipitation, ठीक है, इसमें क्या होता है, जैसे कि अगर पानी में आपका evaporation होगा, तो कैसा वाला, कैसी हवा आएगी, गरम या ठंडी, obviously पानी गरम होके निकलाए ना धुआ, या भाब, तो वो कैसा होगा, गरम होगा, तो इसको हम red से शो करें, ठीक है, मानलो ये कोई पानी है हमारा, ठीक है, ये पानी है, इससे evaporation हो रहा है, तो hot air mass जो है, वो उपर जा रहा है, कैसा है, hot air mass, ठीक है, ये क्या हो रहा है, उपर जा रहा है, तो क्यों उपर जा रहा है, हमने बच्पन से पढ़ाई किया, जो गरम हवा होती है, वो कैसी होती है, लेस डेंस होती है, ये कैसी होती है, यह होती है less dense मतलब हल्की होती है warm air ठीक है तो हल्की चीज हमेशा क्या होगी ऊपर जाएगी और आपको पता है स्ट्फियर में क्या होता है जैसे यहां से हम ऊपर जाते हैं टेंपरेचर कम होते जाता है यहां पर यहां पर कैसी हम गिलेगी यहां पर जो इस एरिया में यह औल पर गिया、 आपוז क्या ऑगिए धाकि पर मिक्स हो दिखेव, चां़ुकि यह यह क्रूटेर रही है inviting दिख़ा ह और यह जो air के mass है वो पहले से ही less dense है मतलब उन में voids है तो इन voids को ऐसे शो करते हैं यह मानलो hot air है इसमें बहुत सारे voids है तो इन में आके क्या हो जाएगा cold air का mass भर जाएगा clear तो उससे जो hot air है वो क्या हो जाएगी? ठंडी हो जाएगी और आपको पता है जैसे यह water vapor condensed होता है मतलब ठंडा होता है तो वहाँ पे क्या होने लगता है? precipitation clear अब definition से समझेंगे इसको अब packet of air which is warmer than the surrounding air यह हो गया एक packet of air जो की गरम है उसके surrounding से due to localized heating, rises because of its less density, localized heating के कारण यह generate हुआ है और लेकिन यह क्या है? less dense है तो उसके कारण क्या होगा यह? ऊपर जाता जाएगा लिखा है तो warm air mass continue to rise और जैसे यह से ऊपर जाएगा यह cold air mass इसको क्या करने लगेगा? ठंडा करने लगेगा? जैसे यह ठंडा हो जाएगा वैसी क्या हो जाएगी? बारिश हो जाएगी ठीक है? लेकिन यह क्या होगा? एक localized heating है मतलब एक कोई particular छोटा सा area जहां पर यह heating हो रही थी? ठीक है? इसलिए इसका area कैसा होगा? एक small area होगा ठीक है? limited to 10 km डाया और जो हमने cyclone देखा था ना, cyclonic precipitation मैं देखे 10 km डाया को कम क्यों बोल रहा हूँ? इसलिए आपको बता रहा हूँ क्यों कि जो हमने cyclonic precipitation देखा था उसमें यह डाया इतना हो जाता है ठीक है? उसमें यह डाया क्या हो जाता? 10 to the power 3 इसलिए यह area कैसा हो गया? बहुत छोटा कि एक शहर में बारिश हो रही है बस ठीक है? यह एक कोई छोटे से गाओं में बारिश हो रही है तब हम उसको क्या बोलेंगे? इसमें convective precipitation ठीक है? लेकिन क्या होगा इसमें? duration भी कम होगा लेकिन इसकी intensity high होती है आपने देखा होगा मम्मी बापा बोलते है कि जब तेज बारिश होती है तो क्या होता है? उसका duration कैसा होता है? कम होता है? बोलते हैं आपको बेटा बारिश तेज हो रही है रुख जाओ थोड़ी देर में बारिश भी रुख जाएगी क्योंकि तेज बारिश जल्दी रुख जाती है ना? duration कैसा है इसका? small. I hope आपको clear होगा convective precipitation. ओके next आते हैं हम frontal precipitation में चीक है? तो पहले इसकी definition देख लेते हैं क्या बोल रहा है? when a warm air mass and cold air mass meet, the warmer air mass is lifted over the colder one with the formation of front. तो उसके लिए हम पहले front समझते हैं, front क्या होता है? ठीक है? cold air, ठीक है? तो दोनों जहाँ टकराएंगी उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे, front. clear है? तो इसमें क्या हो रहा है? यहाँ से hot air आ रही है, और यहाँ से cold air आ रही है, अब क्योंकि यह हल्की है hot air? तो यह क्या हो जाएगी इसके? उपर चड़ जाएगी, है ना? और इसके कारण क्या हो जाएगी? बारिश हो जाएगी, क्योंकि यह गरम air क्या हो जाएगी? इसके कारण? ठंडी हो जाएगी. clear है, frontal और convective में थोड़ा सा डिफरेंस है बस, direction का. clear है दोनों के बीच का डिफरेंस? यह जाएगी.